जब वक्त बुरा चलता है ना तो घुटन महसूस होती है, किसी का छोड़ा हुआ खा लो तो जूठन महसूस होती है। हालात के हिसाब से कुछ भी करना गलत नहीं है। अगर भूख लगने पर मांग कर खा लो तो लोग तुच्छ जाति के समझ लेते हैं। आज हम लोग कुछ इसी तरह का चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम ही है Juthan. Juthan का मतलब होता है जूठा खाना। सोचिए अगर आपको जूठा खाना दे दिया जाए, जूठन दे दिया जाए तो क्या आप लोग खा सकेंगे, खा पाएंगे? बाहर के लोगों का जूठन तो दूर की बात है, आप लोग अपने घर के लोगों का जूठन नहीं खा सकते हैं और ना ही खाते होंगे। ये सही बात है कि नहीं, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोग सोचते होंगे कि ये जूठन है, हम दूसरा खाना खा लें, छोड़ा हुआ खाना है, हम नहीं खाएंगे, घिन आ रही है, भिन्न आ रही है, हम नहीं खाएंगे, हमारे पास तो दूसरा भी खाना है, हम ले लेंगे, दूसरा खाना खाएंगे। लेकिन सोचिए वो लोग जिनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, उनको मजबूरन क्या करना होगा, जूठन ही ना खाना होगा। तो ऐसा आज से बहुत साल पहले होता था, लगभग पचास साल पहले, जब जात पात को लेकर भेदभाव किया जाता था। अभी भी भेदभाव किया जाता है लेकिन अभी बहुत कम हो चुका है, एकदम ना के समान है। कुछ कुछ एरिया में आप लोग को देखने को मिलेगा, लेकिन पहले बहुत ही ज़्यादा भेदभाव हुआ करता था जात पात को लेकर। जो बड़े बड़े जाति के लोग थे ना, वो छोटे छोटे जाति पर अपना प्रभाव और दबाव बनाकर रखते थे। छोटे जाति के लोगों में से भी और भी ज़्यादा जो छोटे जाति के लोग थे, तुच्छ जाति के आप बोल सकते हैं, तुच्छ जाति में से एक जाति का नाम था चूहड़ा जाति, ठीक है। चूहड़े जाति के लोगों को तो और भी ज़्यादा तुच्छ समझा जाता था, चूहड़े जाति के लोगों को कुछ भी नहीं समझा जाता था, एकदम गिरा हुआ घिनौना काम, घटिया काम करवाया जाता था चूहड़े जाति के लोगों से। साफ सफाई का काम, गाय भैंस बैल वगैरह के गोबर और मूत्र साफ कर सफाई करने का काम, उसके बाद से गाय भैंस के जो खाल होते हैं चमड़े, उसको उतारने का काम, ठीक है, मतलब एकदम घटिया काम करवाया जाता था। चूहड़े जाति को कुछ भी नहीं समझा जाता था। और इतना मेहनत, इतना परिश्रम करवाने के बाद बदले में क्या दिया जाता था, तो जूठन दिया जाता था, जूठा खाना। तो सोचिए चूहड़े जाति के लोग जिस भी घर में जाते थे ना काम करने के लिए, उस घर में मवेशी भी रहा करते थे, यानी कि मवेशी कहते हैं गाय बैल भैंस वगैरह को, ठीक। पहले के ज़माने में ऐसा था, सभी लोग जितना भी घर देखेंगे ना, लगभग सभी लोग अपने घर में मवेशी रखते ही रखते थे, गाय बैल भैंस वगैरह, ठीक। तो चूहड़े जाति के लोग जिस भी घर में जाते थे काम करने के लिए, हर घर में पंद्रह बीस मवेशी रहते ही रहते थे, पंद्रह बीस गाय बैल भैंस वगैरह, ठीक। तो पंद्रह बीस उन मवेशियों के गोबर और मूत्र साफ करना, ठीक है। और मर जाते थे तो उन चूहड़े जाति के लोगों को ही उठाना पड़ता था, चमड़ा जो खाल होता है उसको उतारना पड़ता था। तो सोचिए कितना परिश्रम करते थे, किस लिए, किस चीज़ की मजबूरी थी? मजबूरी ये थी कि चूहड़े जाति के लोगों के पास खाने पीने के लिए कुछ था ही नहीं, वो अपना पेट भरने के लिए इतना गिरा हुआ काम करते थे। सोचिए अगर ये काम नहीं करते तो उनको खाना नहीं मिलता और भूखे मर जाते। तो ये थी मजबूरी, हालात ख़राब था चूहड़े जाति के लोगों का। वो चाहते थे, अगर वो चाहते चूहड़े जाति के लोग तो ऐसे भी बोल सकते थे कि हम इतना गिरा हुआ काम क्यों करें, गाय भैंस गाय भैंस और बैल वगैरह के मूत्र गोबर वगैरह हम लोग क्यों साफ़ करें, नाला वगैरह हम लोग क्यों साफ़ करें, ऐसा बोल सकते थे। ऐसा इसलिए नहीं बोल रहे थे ना क्योंकि अगर चूहड़े जाति के लोग ऐसा बोलते तो जो बड़े बड़े लोग थे उनको पीटते भी पीटते भी थे और डांट कर भगा भी देते और खाना भी नहीं देते, तो फिर उनको खाना नहीं मिलता और भूखे मर जाते। तो ये थी उनकी मजबूरी। और उसी चूहड़े जाति में से एक थे हमारे इस चैप्टर के लेखक ओम प्रकाश वाल्मीकि। ओम प्रकाश वाल्मीकि ही बता रहे हैं इस चैप्टर में कि कैसे इनके साथ, इनके परिवार के साथ और पूरे चूहड़े जाति के लोगों के साथ कैसे भेदभाव किया जाता था, ये हर एक चीज़ इस चैप्टर में बताए हैं। यानी कि ये जो चैप्टर है Juthan, ये क्या है, आत्मकथा है। आत्मकथा जिसको इंग्लिश में कहा जाता है ऑटोबायोग्राफी और उर्दू में कहा जाता है खुदनविश्त। अब आप लोग कहेंगे कि ये आत्मकथा किसे कहते हैं, तो मैं बताती हूँ। आत्मकथा जब राइटर, लेखक जो होता है ना, वो अपनी ही ज़िंदगी के बारे में लिख कर बताने लगे कि उसके पास्ट लाइफ में कौन कौन सी घटना हुई थी, कौन कौन से इंसिडेंट हुए थे, ये लिख कर बताने लगे प्रॉपर तरीके से, तो उस लिखे हुए को बोला जाता है आत्मकथा। मैं हूँ, मेरी ज़िंदगी में पास्ट लाइफ में कौन कौन सी घटना हुई थी, अगर मैं प्रॉपर तरीके से लिख कर बता दूँ आप लोगों को एक एक घटना के बारे में, तो उस लिखे हुए को बोला जाएगा आत्मकथा, मेरी आत्मकथा वो कहलाएगी। लेकिन इस चैप्टर में जो आप लोग को आत्मकथा पढ़ना है, ये किसकी आत्मकथा है, ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है। यानी कि इसमें जो कथा, जो कहानी, जो घटना बताई गई है, ये ओम प्रकाश वाल्मीकि की ज़िंदगी में रियल में घटित हो चुकी है। ये अपनी रियल की घटना बताए हैं, अपनी ज़िंदगी की, ठीक है। आत्मकथा का मतलब क्या, आत्म यानी कि अपनी कथा, अपनी ज़िंदगी की कथा, इंसिडेंट, घटना लिख कर बताना आत्मकथा कहलाती है। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये चैप्टर है, बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन से भरपूर है। आप लोग अंत तक इसको समझिए, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा और थोड़ा सा आप लोग इमोशनल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में आप लोग समझ चुके हैं हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, ट्वेल्थ क्लास के हिंदी का, दिगंत हिंदी का, जो कि हंड्रेड मार्क्स हिंदी है। हंड्रेड मार्क्स हिंदी का चैप्टर नंबर टेन, जिसका चैप्टर का नाम तो मैं आप लोगों को बता ही दी, Juthan है। Juthan का मतलब होता है जूठा खाना। अब चलिए मैं आप लोगों को एकदम शुरुआत से बताती हूँ इस पूरे चैप्टर को। देखिए ये जो आत्मकथा है ये तीन भागों में विभाजित है, तीन भागों में बांट दिया गया है। पहला जो भाग है, पहला खंड, उसमें ओम प्रकाश वाल्मीकि अपने स्कूल लाइफ के बारे में बताए हैं कि उनके साथ स्कूल में कौन कौन सी घटना घटित हुई, ये पहले खंड, पहले भाग में बता दिए हैं। दूसरा जो है, दूसरा भाग, दूसरा खंड, उसमें ओम प्रकाश वाल्मीकि अपने परिवार के लोगों के बारे में बताए हैं कि उनके परिवार के लोग क्या करते हैं और उनके परिवार के लोगों के साथ किस किस तरह की घटना हुई और उनके साथ किस तरह की घटना घटित हुई, ये दूसरे खंड में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और तीसरा जो खंड है, तीसरा भाग, उसमें ओम प्रकाश वाल्मीकि अपने प्रेजेंट लाइफ, वर्तमान ज़िंदगी के बारे में बताए हैं कि वो अभी कौन सी नौकरी कर रहे हैं, अभी क्या कर रहे हैं और पहले की तुलना में अभी वो कितना बेहतर बन चुके हैं, ठीक है। ये तीसरे खंड में आप लोगों को पढ़ने को मिलेगा। तो ये तीन खंड में डिवाइडेड है। तो चलिए समझते हैं जो सबसे पहला भाग है जिसमें ओम प्रकाश वाल्मीकि अपने स्कूल लाइफ के बारे में बताए हैं, जब वो सरकारी स्कूल में जाते थे तब की बात की है और तब की घटना को बताए हैं। तो बता रहे हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि कि मैं सरकारी स्कूल में पहली बार पढ़ने गया था और उस सरकारी स्कूल के हेडमास्टर थे कलीराम। हेडमास्टर का क्या नाम था?
कलीराम। और ये जो हेडमास्टर था ना कलीराम, ये बहुत ज़्यादा अकड़ू टाइप का था, ठीक है, खतरनाक टाइप का। तो वही बता रहे हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि, जब मैं सरकारी स्कूल में गया था पढ़ने के लिए तो जो हेडमास्टर कलीराम थे वो, मैं जाकर तो क्लास में बैठा था, तो मुझको बुलाकर और पूछे क्या नाम है बे तेरा। ज़रा इनका लहजा देखिए बोलने का, हेडमास्टर कलीराम का तरीका देखिए, क्या नाम है बे तेरा। तो ओम प्रकाश बता रहे हैं कि मैं बोला है ओम प्रकाश सर जी। अब ओम प्रकाश खुद के बारे में बता रहे हैं, तो वही लिखे हैं इस चैप्टर में कि मैं डरते हुए कहा कि ओम प्रकाश सर जी, हेडमास्टर कलीराम से बोले ओम प्रकाश की, ओम प्रकाश सर जी मेरा नाम ओम प्रकाश है। तो वो जो हेडमास्टर कलीराम है वो बोला चूहड़े का है, यानी कि चूहड़े जाति का है, पूछे। तो ओम प्रकाश बोले जी। अब उसके बाद से हेडमास्टर कलीराम जो है ना वो बोला ठीक है, तो जो सामने का शीशम का पेड़ दिखाई दे रहा है ना उस पर चढ़ जा और टहनियाँ तोड़कर झाड़ू बना ले और पूरे स्कूल को ऐसा चमका देना जैसे कि शीशा चमकता हो। तेरा तो ये खानदानी काम है, खानदानी पेशा है, चल लग जा काम पे। अब बेचारे ओम प्रकाश करे भी तो क्या करे। ओम प्रकाश क्या किए, हेडमास्टर जी का कहना था तो वो चढ़ गए शीशम के पेड़ पर और टहनियाँ तोड़कर एकदम पत्तों वाला झाड़ू बनाए। बोले थे हेडमास्टर कलीराम एकदम पत्तों वाला झाड़ू बनाना, ठीक है। तो हेडमास्टर के कहने पर ओम प्रकाश एकदम पत्तों वाला झाड़ू बनाए और स्कूल साफ करने लगे। अभी ओम प्रकाश बरामदा साफ किए थे, तभी फिर से वो जो हेडमास्टर है कलीराम वापस आ गया और ओम प्रकाश से कहा कि स्कूल का जो फील्ड है ना, मैदान, उसको भी साफ कर देना। अब बताइए, ओम प्रकाश के वजूद से भी बड़ा वो फील्ड था, वो मैदान था, एकदम लंबा चौड़ा। देखकर तो ओम प्रकाश की हालत ही खराब हो गई कि इतने लंबे चौड़े मैदान को हमें साफ करना होगा, झाड़ू लगाना होगा। ओ my God. अब ये ओम प्रकाश हेडमास्टर जी को ना भी तो नहीं कर सकते थे, क्योंकि अगर ना कहते तो हेडमास्टर बहुत ज़्यादा पीटता ओम प्रकाश को। अब ये क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा खतरनाक पीटता था कलीराम हेडमास्टर, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा डरते थे ओम प्रकाश अपने हेडमास्टर से। ये तो कहकर चला गया हेडमास्टर कलीराम। अब क्या किए, अब ये डर डर कर ओम प्रकाश झाड़ू उठाए और अब मैदान पूरे फील्ड को झाड़ू लगाना स्टार्ट किए और बाकी सभी बच्चे क्लास में बैठकर पढ़ाई कर रहे थे और बेचारे इधर ओम प्रकाश पूरे फील्ड में झाड़ू लगा रहे थे। चारों भाइयों में से सबसे छोटे और लाडले भाई थे। सभी बच्चे को क्लास में बैठकर पढ़ाई करते हुए देखकर ओम प्रकाश के मन में लालसा जग रही थी, बहुत ज़्यादा इच्छा थी इनकी भी कि मैं भी क्लास में बैठकर पढ़ाई करता, लेकिन वो जो हेडमास्टर है उसे झाड़ू लगवा रहा था। किसी तरह पहला दिन जो है ना ओम प्रकाश का झाड़ू लगाने में ही गुजर गया। पहला दिन तो पूरा इनका टोटल झाड़ू लगाने में गुजर गया। उसके बाद से सोचे ओम प्रकाश कि चलो दूसरे दिन मैं जाऊँगा, पहला दिन तो मैं झाड़ू लगा दी, अब दूसरे दिन जाकर आराम से क्लास में बैठकर मस्त पढ़ाई करूँगा, एकदम मज़ा आ जाएगा। जब दूसरे दिन ओम प्रकाश स्कूल में गए, जैसे ही स्कूल में एंटर किए, प्रवेश किए, वैसे ही फिर से हेडमास्टर कलीराम वही वाला झाड़ू ओम प्रकाश के हाथ में थमा दिया कि लो चलो अब लग जाओ काम पर, झाड़ू लगाना शुरू करो, ये लो भाई। अब ओम प्रकाश डर भी रहे थे हेडमास्टर जी से, अब ये क्या करते, ना भी नहीं बोल सकते, हाथ में झाड़ू ले लिए और हेडमास्टर देकर चला गया।
अब हेडमास्टर ये जो है ओम प्रकाश, वो सोचे कि चलो आज दूसरा दिन है, किसी तरह मैं झाड़ू लगा दे रहा हूँ, लेकिन कल मैं जब तीसरा दिन आऊँगा ना तो किसी से बिना दिखाए, मतलब किसी से मैं अपना शरीर दिखाऊंगा ही नहीं, चुपचाप क्लास में जाकर बैठ जाऊंगा, ना कोई देखेगा, ना मुझे कोई बोलेगा साफ़ सफाई करने के लिए, ना कोई मुझे बोलेगा झाड़ू लगाने के लिए, मैं आराम से चलो आज मैं किसी तरह लगा दे रहा हूँ। दूसरा दिन जो है ना ओम प्रकाश लगा दिए फटाफट झाड़ू, और तीसरे दिन जो है ना ओम प्रकाश जब गए स्कूल में तो बिना किसी से अपना शरीर दिखाए जाकर क्लास के कोने में बैठ गए थे। ठीक, बहुत बढ़िया। तभी जो है ना हेडमास्टर कलीराम का एकदम दहाड़ सुनाई दिया है, तेज आवाज़, एकदम गुस्से से भरी आवाज़। बाकी सभी बच्चे जो है ना ओम प्रकाश की तरफ इशारा कर कर बोल रहे थे कि वो रहा मास्टर साहब कोने में, कोने में। पहले मास्टर साहब बोला जाता था मास्टर जी को, ठीक है। तो सभी बच्चे जो है ना हेडमास्टर कलीराम को ओम प्रकाश की तरफ इशारा करके बता रहे थे वो रहा मास्टर साहब, वो रहा मास्टर साहब, कोने में, कोने में बैठा है, कोने में, ठीक है। तो हेडमास्टर कलीराम देख लिए ओम प्रकाश को, कोने में बैठे हुए थे ओम प्रकाश, और गए हेडमास्टर कलीराम और जाकर पीछे से गला जो है ना दबोच कर ऐसे गला दबाकर बाहर निकाले, स्कूल से बाहर लेकर आए। उसके बाद से बोले कि ये ले झाड़ू, चल लगा, तेरी हिम्मत कैसे हुई जाकर क्लास में बैठने की, चल झाड़ू लगा। अब बेचारे जो है ना रो रो कर, अब आप स्टूडेंट की फीलिंग को स्टूडेंट ही समझ सकता है। अगर आप लोगों को बोल दिया जाए स्कूल में पढ़ाई करने के बजाय झाड़ू लगाओ तो कितना बुरा लगेगा। अब बेचारे रो रो कर वो जो है ना ओम प्रकाश झाड़ू लगा रहे थे। तभी जो है ना इनके पिताजी दिखाई दे दिए, ओम प्रकाश के पिताजी दिखाई दे दिए। और ओम प्रकाश के जो पिताजी है ना, ओम प्रकाश को ओम प्रकाश नहीं बल्कि मुंशी जी कहकर पुकारते थे, ठीक है ना। तो ओम प्रकाश के पिताजी ओम प्रकाश को झाड़ू लगाते हुए देखे तो बोले कि ये क्या कर रहे हैं मुंशी जी, क्या कर रहे हो मुंशी जी। तो जैसे ही ओम प्रकाश अपने पिताजी को देखे ना, ऐसे और भी ज़्यादा फुफक फुफक कर रोने लगे। ऐसे बच्चे होते हैं ना कि जब देखते हैं उससे कोई काम करवाया जाता है, डांट डूट कर इस तरह पीट पाट कर काम करवाया जाता है, तो अपने कोई एक आशा मिल जाती है तो आशा की किरण में वो फुफक फुफक कर रोने लगते हैं। उस तरह जो है ना ओम प्रकाश और भी ज़्यादा रोने लगे। तब पिताजी देखकर पास आ गए, मुंशी जी के फील्ड में आ गए और बोले कि क्या हुआ मुंशी जी, रो क्यों रहे हो, ठीक है। तब जो है ना ओम प्रकाश क्या किए, सारा बात बताए कि तीन दिनों से ये जो हेडमास्टर जी है ना कलीराम, हमसे झाड़ू लगवा रहे हैं। सारा रो रो कर बात बताए थे ओम प्रकाश अपने पिताजी को, और पिताजी सारे बात को सुने और उसके बाद से पिताजी की घनी घनी मूछें थी एकदम काली काली, वो खड़ी हो गई और एकदम गुस्से से लाल आँख लाल हो गया था पिताजी का, और जोर से दहाड़ कर एकदम चिल्ला कर बोले कि कौन है जो मेरे बेटे से इतने दिनों से झाड़ू लगवा रहा है, बाहर निकालो। पूरे स्कूल में दहाड़ सुनाई देने लगी। सभी बच्चे जितने भी विद्यार्थी है बाहर निकल गए, टीचर निकल गए, और तभी जो है ना हेडमास्टर कलीराम भी आया। पिताजी डांटने लगे तो हेडमास्टर कलीराम भी कुछ कम नहीं था। हेडमास्टर कलीराम जो है ना वो भी धमकियाँ देने लगा पिताजी को, ठीक है। अब किसी तरह मामला सलटा और पिताजी ओम प्रकाश को घर लेकर चले आए, ठीक। तो ये था आप लोग का पहला खंड जिसमें आप लोग को पता चला कि omprakashwalmiki के साथ और पूरे चूहड़े जाति के लोगों के साथ कैसे व्यवहार किया जाता था स्कूल में।
सोचिए ना, जब स्कूल का हेडमास्टर इस तरह भेदभाव कर रहा है तो टीचर और बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं उस स्कूल में पढ़ने वाले वो क्यों नहीं भेदभाव करेंगे? जब स्कूल का हेडमास्टर ही ऐसा है तो आप सोच सकते हैं कि उस स्कूल में जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं और जितने भी टीचर हैं, बाकी सभी टीचर, वो किस तरह का व्यवहार करेंगे। ठीक, तो इस तरह होता था। स्कूल में चूहड़े जाति के लोगों को पढ़ने नहीं दिया जाता था, बल्कि साफ सफाई करवाया जाता था। ठीक, तो ये आप लोगों को पहले खंड में पता चला। अब दूसरे भाग में, दूसरे खंड में ओम प्रकाश अपने परिवार के बारे में बताए हैं कि उनकी जो माँ है, बोल रहे हैं कि मेरी माँ मेहनत मजदूरी के साथ साथ दस तगाओं के घर, दस तगा, तगा का मतलब होता है बड़े बड़े लोगों का घर, ठीक, तो दस तगाओं के घर तथा घेर में, घेर कहते हैं मवेशियों का रहने वाला जो जगह होता है, मवेशी में आप लोगों को बताई गाय, बैल, भैंस, जानवरों को बोला जाता है मवेशी, ठीक, जिसको घर पर रखा जाता है। तो दस तगाओं के घर तथा घेर में, यानी कि मवेशियों का जो रहने वाला जगह था, घेर में साफ सफाई का काम करती थी। ओम प्रकाश की माँ मेहनत मजदूरी के साथ साथ दस तगाओं के घर में, यानी कि दस बड़े बड़े लोगों के घर में जाती थी साफ सफाई करने के लिए, और उसके साथ साथ घेर में भी साफ सफाई करती थी, जहाँ पर जानवर रहते थे, जानवरों को बांधा जाता था, मवेशियों के बांधा जाता था, वहाँ पर साफ सफाई का काम करती थी। और मेरी माँ का साथ देने के लिए मेरी बहन, बड़ी भाभी, जसवीर और जनेसर जाते थे। जसवीर और जनेसर ओम प्रकाश के भाई थे, याद रखिएगा। तो बोल रहे ओम प्रकाश कि मेरी माँ का साथ देने के लिए मेरी बहन, बड़ी भाई जसवीर और जनेसर थे। और मेरा जो बड़ा भाई था सुखवीर, याद रखना है आप लोगों को, ओम प्रकाश के बड़े भाई का क्या नाम है? सुखवीर। सुखवीर तगाओं के यहाँ वार्षिक नौकर की तरह काम करता था। इनका जो बड़ा भाई है सुखवीर, वो तगाओं के यहाँ, यानी कि बड़े बड़े लोगों के घर, बड़े बड़े लोगों के घर क्या करता था? वार्षिक नौकर की तरह काम करता था, यानी कि साल भर काम करता था। और साल भर में उनको जो भी आ, काम करने के बाद जो दिया जाता है पेमेंट, वो मिलता था। ठीक है, अब देखिए आगे बताए ओम प्रकाश की प्रत्येक तगा के घर में, मेरी माँ तो दस तगाओं के घर जाती थी ना काम करने के लिए, तो हर एक तगा के घर में दस से पंद्रह मवेशी होते थे, यानी कि हर घर में आप लोग को दस से पंद्रह मवेशी देखने को मिलता था। अब बड़े बड़े घर के लोग थे तो दस से पंद्रह जानवर तो रख ही सकते थे। ठीक है, तो सोचिए मेरी माँ जो है ना दस घर में जाती थी और हर घर में दस से पंद्रह मवेशी जानवर रहा करते थे। उनके गोबर गोबर और मूत्र को साफ करना, इकट्ठा करके फिर ले जाकर जहाँ पर कूड़ा फेंका जाता है वहाँ पर ले जाकर फेंकना कितना कठिन काम होता था। दस से पंद्रह मवेशी यानी कि दस से पंद्रह जानवरों का अगर गोबर इकट्ठा किया जाए तो पाँच छः टोकरे गोबर इकट्ठा होते थे। ठीक है, तो सोचिए ये दस घर में जाती थी तो एक घर में पंद्रह, दस से पंद्रह मवेशी के पाँच छः टोकरे गोबर, तो दस घर में जाती थी तो दस घर में कितना टोकर गोबर उठेगा आप लोग गिन लीजिए, जोड़ लीजिए कितना होगा। ठीक है, तो इतना मतलब मेहनत करना पड़ता था चूहड़े जाति के लोगों को। और सर्दी के महीने में तो यह काम बहुत ही ज़्यादा कष्टदायक हो जाता था। सर्दी के महीने में जो है ना जानवरों को सर्दी ठंड लगने से बचाने के लिए बड़े-बड़े दालानों में गन्ने की सूखी पाती या फूस बिछाकर मवेशियों को बांधा जाता था। बड़े-बड़े दालानों में जो है ना गन्ने की सूखी पाती, आप देखते होंगे ठंडी के दिनों में ज़्यादातर गन्ना बिका करता है और लोग गन्ने खाते हैं लोग, ठीक, और गन्ने को चूस कर उसका जो सूखा पाती होता है उसको पाती बोला जाता है, ठीक। तो बहुत ज़्यादा मात्रा में सूखा पाती इकट्ठा होता है गन्ने का, तो वही गन्ने की सूखी पाती या फिर आप बोल सकते हैं फूस को उस उन बड़े-बड़े दालानों में बिछाया जाता था एकदम मोटा चादर की तरह, और तब ले जाकर मवेशी यानी कि जानवरों को बांधा जाता था। और रात भर वो जानवर जो है ना गोबर और मूत्र से पूरे दालान को भर देते थे, ठीक है। और इस तरह पंद्रह, दस से पंद्रह दिन पर पाती बदला जाता था। वो जो गन्ने का पाती है, सूखा पाती फूस, उसको दस से पंद्रह दिन पर बदला जाता था। और आपको क्या बताएं, बोल रहे ओम प्रकाश कि इन दस पंद्रह दिनों में उन दालानों से गोबर को ढूंढ ढूंढ कर इकट्ठा करना, फिर साफ़ करना, बहुत ज़्यादा दुर्गंध आती थी। मतलब दुर्गंध से ना सिर भिन्ना जाता था, एकदम बहुत ज़्यादा घिन आती थी, मिचमिची होती थी। मिचमिची का मतलब समझते हैं ना, बहुत ज़्यादा घिन मतलब भिन्ना जाना, एकदम घिन आना, उस तरह होता था। अब दस से पंद्रह दिनों तक जानवर जो है ना उसी गन्ने की सूखी पाती पर उनका मूत्र और गोबर इकट्ठा होता था, तो बहुत ज़्यादा खतरनाक गंध निकलती थी और वो गंध से सिर भिन्ना जाता था। और इन सब कामों के बदले इतना मेहनत किया जाता था, उन बड़े-बड़े लोगों के घर में जाकर मेरी माँ, मेरी बहन, मेरी बड़ी भाभी जाकर मेहनत करती थे लोग, गोबर और मूत्र को इकट्ठा करना, साफ सफाई का काम करना, ये सब करने के बदले देखिए उन्हें क्या मिलता था, पाँच सेर अनाज यानी कि ढाई किलो अनाज और दस घर से, देखिए एक घर से उन्हें मिलता था पाँच सेर अनाज यानी कि ढाई किलो। एक घर में जब वो जाती थी तो उन सब कामों के बदले उनको पाँच सेर अनाज यानी कि ढाई किलो अनाज मिलता था। और इस तरह उनकी माँ दस घर में काम करती थी ना, तो दस घर से साल भर में उनको पच्चीस सेर अनाज मिल पच्चीस सेर अनाज मिलता था, यानी कि बारह से तेरह किलो। साल भर में दस घर से इनकी माँ को कितना किलो अनाज मिलता था, तो सिर्फ बारह से तेरह किलो पूरा साल भर में, मैं आप लोगों को बता रही हूँ, टोटल एक साल पर मिलता था बारह से तेरह किलो अनाज। तो आप लोग सोच सकते हैं। और दोपहर के समय बची हुई रोटी, देखिए खास तौर से ना इन चूहड़े जाति के लोगों को देने के लिए रोटियां बनाई जाती थी। पता है किस तरह? आटे को भूसी में मिलाकर, आटा का जो चोकर होता है तो ज़्यादातर भूसी मिलाकर, चोकर मिलाकर और वो बनाई जाती थी और चूहड़े जाति के लोगों को दी जाती थी, ठीक है। इस तरह होता था। शादी जब शादी ब्याह पड़ता था, लड़का हो या फिर लड़की का, तो जो बाराती लोग आते हैं बारात का खाना खाने के लिए, तो जितने भी बाराती आते थे खाना खा रहे होते, तो जितने भी चूहड़े जाति के लोग थे वो दरवाजे के बाहर भंगन की बड़े-बड़े टोकरी लेकर बैठे रहते थे, ताकि जब बाराती लोग खाना खा लेना तो उनका जो पतल में जूठा बचा रहे, Juthan उनके भंगन की टोकरी में डाल दिया जाता था और वही वो लोग घर लेकर जाते थे और Juthan को खाते थे, ठीक है। और जिस मतलब जिस शादी में बाराती लोग बहुत ज़्यादा खा लेते, और जूठन का जो जूठन कम बचता था, मतलब भंगन की टोकरी में जूठन कम आता था, तो ये जो चूहड़े जाति के लोग थे वो कहते थे कि बाराती बहुत ज़्यादा भुक्कड़ था, थोड़ा सा भी जूठन नहीं बचा। तो सोचिए इस तरह ये अपनी ज़िंदगी बिताते थे। और जब ज़्यादा जूठन मिलता, इनके टोकरी में ज़्यादातर जूठन बचता था, ज़्यादातर टोकरी में जूठन इकट्ठा हो जाता, तो मतलब सोच आप ये जो जूठन है बहुत मतलब महीनों तक ये लोग खाते थे। और जो पूड़ियाँ एक आध मिठाइयाँ बच जाती थी, उसके साथ से सब्जी जो बच जाती थी वो लेकर घर जाकर खाते थे। और पूड़ियाँ जो होती थी ना, पूड़ियों के टुकड़े, उसको धूप में सुखा दिया जाता था। ऐसे चारपाई होता था, चारपाई पर कपड़ा बिछाकर और पूड़ियों को ऐसे फैला दिया जाता था सूखने के लिए धूप में। और अक्सर ओम प्रकाश को ही बैठाया जाता था पहरेदारी के लिए। बोल रहे हैं ओम प्रकाश कि अक्सर हमारे घर में ना, घर के लोग हम ही को बैठाते थे पूड़ियों की पहरेदारी के लिए, क्योंकि चील कौवे कुत्ते वगैरह उन, मतलब उन्हीं का उन पूड़ियों पर नज़र रहता था। जैसे ही नज़र हटी तो दुर्घटना घटी, सारा पूड़ियाँ साफ हो जाती थी, चील कौवे कुत्ते और बिल्ली वगैरह खा जाते थे लोग पूड़ियाँ। तो इसीलिए मैं लाठी लेकर बैठता था, पहरेदारी करता था उन पूड़ियों को, और सूखा मतलब सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था। और ये जो सूखी पूड़ियाँ थी ना, बहुत ज़्यादा मतलब फ़ायदा करती थी तब जब बरसात का मौसम आता था। बरसात के दिनों में इन पूड़ियों को क्या करो, भिगो कर और पानी में उबाल कर इसमें नमक और मिर्च डालकर खाओ ना तो बहुत ही मज़ेदार, मतलब बहुत अच्छा लगता था। ये बता रहे हैं ओम प्रकाश। और इसके साथ साथ अगर इन पूड़ियों को भिगो कर अगर इसमें मीठा डालकर गुड़ मिलाकर और इसको लुगदी बनाकर खाया जाता है तो भी बहुत अच्छा लगता था। सभी लोग बैठकर एकदम मस्त खाते थे, मज़ा आ जाता था। तो ये जो जूठन मिलता था तो उनसे मतलब महीनों तक इन जूठन से काम चला लिया जाता था, ये सारी बात थी। और बोल रहे ओम प्रकाश की अगर मतलब मैं जाता ना शादी बारात में और बाहर भंगन की टोकरी लेकर मैं अपनी माँ के साथ बैठा रहता तो मुझे भी मन करता कि काश ये जो बाराती लोग खा रहे हैं इतने अच्छे अच्छे मिठाइयाँ, सब्जी, पूड़ियाँ वगैरह, बुनिया वगैरह हमको भी मिलता। ये सारा अंदर ललच आ रही थी ओम प्रकाश को। वाकई में मेरा बहुत ज़्यादा मन करता था कि मैं उन सभी पकवान को खाऊं जो बाराती लोग खा रहे हैं, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था। दिन रात मर खप कर मेहनत करके पसीना बहाना और इन पसीनों की कीमत मात्र जूठन, फिर भी हमारा किसी से कोई शिकायत नहीं, कोई शर्मिंदगी नहीं, कोई पश्चाताप नहीं। अब आगे ओम प्रकाश क्या बताए हैं मैं आप लोगों को बताती हूँ बोर्ड पर लिखकर। मैं बोर्ड मिटाऊंगी, इसीलिए अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले सकते हैं फटाफट स्क्रीनशॉट। अब हम लोग आगे समझते हैं कि ओम प्रकाश वाल्मीकि आगे क्या बताए हैं। देखिए दूसरे खंड की अभी बात कर रही हूँ मैं। अब आगे बता रहे हैं ओम प्रकाश कि अभी पिछले वर्ष सुखदेव सिंह त्यागी का पोता, क्या नाम है, सुरेंद्र सिंह। पिछले वर्ष सुखदेव सिंह त्यागी का पोता सुरेंद्र सिंह हमारे घर आया था। किस लिए? तो उसका कोई इंटरव्यू था, तो इसीलिए मेरे घर एक रात आकर रुका। और सुरेंद्र सिंह मेरी बीवी का बना हुआ हाथ का जब खाना खाया ना, तो वो खाकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ और बोला कि क्या भाभी जी आप क्या खाना बनाती है, इतना स्वादिष्ट खाना, इतना अच्छा खाना तो मेरे घर में कोई बना ही नहीं सकता। ये सुनकर omprakashwalmiki की फिर से बचपन की बातें याद आने लगी। ये बता रहे हैं कि जब सुखदेव सिंह त्यागी की लड़की की शादी थी उस वक्त सुरेंद्र सिंह पैदा नहीं हुआ था अभी, ठीक है। अब ये बता रहे हैं पहले की बात, omprakashwalmiki ये बात सुनकर सोच रहे हैं। तो सुखदेव सिंह त्यागी के घर, ओम प्रकाश बता रहे हैं कि सुखदेव सिंह त्यागी के घर मेरे माताजी और पिताजी काम करते थे उस वक्त, बचपन की बात बता रहे हैं, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि तो मेरे माताजी और पिताजी जो थे ना, वो सुखदेव सिंह त्यागी की लड़की की जब शादी थी तो शादी से 10-12 दिन पहले बहुत ज़्यादा बाहर से लेकर आंगन तक बहुत ज़्यादा काम किए थे, दिल व जान लगाकर काम किए थे। भाई लड़की की शादी थी, इज्जत का सवाल था, पूरे गांव की इज्जत का सवाल था, कुछ कमी ना रह जाए, इसलिए ओम प्रकाश के पिताजी जो थे वो बता रहे हैं ओम प्रकाश खुद कि मेरे पिताजी जो है ना सारे मतलब गाँव से कुर्सियाँ जो होता है वो इकट्ठा करके और सुखदेव सिंह के घर लाकर, अ, कुर्सी लगाए थे और मतलब बहुत ज़्यादा मेहमान नवाजी में लगे हुए थे, ठीक है। और जब सुखदेव सिंह की त्यागी की लड़की की शादी हो रही थी, बाराती लोग आ चुके थे, अब बाराती जब खाना खा रहे थे ना तो उस वक्त चूहड़े जाति के सभी लोग दरवाजे के बाहर भगो, अ, क्या बोलते हैं, टोकरी लेकर, भंगन की टोकरी लेकर बैठे थे ताकि बाराती लोग खा ले तो जो भी जूठन निकलेगा वो टोकरी में डाल दिया जाएगा। तो मेरी माँ भी, ध्यान से सुनिए, ओम प्रकाश बोल रहे हैं कि उसी वक्त मेरी माँ भी टोकरी लेकर दरवाजे के बाहर बैठी थी और मैं अपनी माँ से सिमट कर, मैं और मेरी बहन जो है ना माँ से सिमट कर बैठे थे लोग, बता रहे हैं ओम प्रकाश। और जब बाराती खा कर चले गए तो जूठन तो टोकरी में डाल दिया गया। मैं माँ के से के पास बैठा था सिमट कर, तो मुझे बहुत ज़्यादा मन कर रहा था कि जो भी बाराती लोग खा रहे थे अच्छा अच्छा मिठाई, अच्छा अच्छा पकवान, तो मुझे भी मन कर रहा था। तो मैं अपनी माँ से कहा कि माँ मुझे ये कब खाने की, मतलब ये पकवान मुझे मिलेगा नहीं, हमको भी दिला दो। तो जूठन तो मिल गया था टोकरी में, लेकिन फिर भी मेरी माँ जो है ना सुखदेव सिंह त्यागी से बोली थी कि चौधरी जी अब तो सब खाना खा के चले गए, मेरी जागतों को भी पतल पर धर के कुछ दे दो। वो भी तो इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि आपकी लड़की की कब शादी हो, ठीक है। ये सुनकर सुखदेव सिंह बोला था, याद कर रहे हैं ओम प्रकाश की, जब मेरी माँ मांगी थी खाना तो सुखदेव सिंह वो टोकरी जिसमें जूठन रखा गया था उस टोकरी की तरफ इशारा करके और मेरी माँ से कहा था कि जूठन भर के टोकरी तो लेकर जा रही है, ऊपर से अपने जागतों के लिए खाना भी मांग रही है, तेरी औकात क्या है चूड़ी, इस तरह करके डांटा था मेरी माँ को कि टोकरी भर के तुम खाना, अ, जूठन लेकर जा ही रही है और उसके बाद से अपने जागतों के लिए तुम खाना भी मांग रही है, तेरी औकात क्या है चूड़ी, चल भाग, उठा टोकरी और निकल यहाँ से, निकल यहाँ से, चलते बन यहाँ से, इस तरह करके डांटा था। आज उसी सुखदेव सिंह का पोता सुरेंद्र सिंह मेरे घर आया था।
उसी सुखदेव सिंह का पोता इतने सालों के बाद मेरे घर आया था और आकर मेरी बीवी का हाथ का खाना खाकर उसने कहा कि भाभी आपके जैसा खाना तो मेरे घर भर में कोई नहीं बना सकता। सोचिए कितना समय में परिवर्तन आया है, कितना बदलाव आया है। तो हालात के हिसाब से मेरी माँ ने सुखदेव सिंह त्यागी से खाना मांग ही लिया, खाना तो मांग ही लिया क्योंकि हालात अच्छे नहीं थे, पैसे की कमी थी, खाने के लिए कुछ नहीं था, तो उस वक्त मांग लिया। लेकिन उस वक्त सुखदेव सिंह त्यागी ने मेरी माँ को कितना तुच्छ समझा था, सिर्फ खाना मांग दी थी तो। लेकिन देखिए मेरी मेरी महानता, मेरी मानवता देखिए, हर इंसान के अंदर मानवता होनी चाहिए, ठीक है। मैं उसी सुखदेव सिंह त्यागी के पोते सुरेंद्र सिंह को अपने घर में शरण दिया, एक रात रुकने के लिए बोला, ठीक है। वो एक रात रुका था, फिर अगले दिन वो जाकर इंटरव्यू देकर चला गया, ठीक है, और मेरे घर का खाना खाया। सोचिए। तो ये सारा बात दूसरे खंड में बताए हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि। अब आते हैं तीसरे खंड में। तीसरे भाग में बता रहे हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि कि मैं उस दिन नौवीं कक्षा में था। बोल रहे हैं कि मैं उस दिन नौवीं कक्षा नाइन्थ क्लास में पढ़ता था और मेरे घर की आर्थिक हालत एकदम कमज़ोर थी, मतलब बहुत ही आर्थिक स्थिति ख़राब थी, मतलब पैसे नहीं थे कुछ खरीद कर खाने के लिए, ठीक है। और मैं नाइन्थ क्लास में पढ़ता था तो नाइन्थ क्लास की जो पुस्तक होती है, किताब, वो भी खरीदने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे। दोस्तों से ही किताब लेकर और काम चला लेता था, उसी से पढ़ लेता था। पहनने के लिए कपड़े नहीं थे, जो भी मिल जाता था वही पहन लो, ठीक है। इस तरह हमारी आर्थिक स्थिति एकदम दयनीय हो गई थी, कमज़ोर हो गई थी। और बोल रहे हैं कि उस वक्त भी मरने वाले पशुओं का काम भी चूहड़े जाति का, मतलब जो मरने वाले पशु जानवर होते थे, तो जो भी जानवर मर जाते थे तो मरने के बाद चूहड़े जाति के लोगों से ही उठवाया जाता था। और जिस घर में, जिस घर का पशु मर गया, उस घर में काम करने वाले जो चूहड़े जाति के लोग हैं ना, उन्हीं से वो उठवाया जाता था उस पशु को, ठीक है। और बाप रे, उन पशुओं, उन जानवरों को जब मर जाते थे तो उठाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती थी। उनके पैर हाथ को, चारों पैर को रस, रस्सी से बांध कर, फिर बहिया लगाकर, डंडा लगाकर उठाना, उतना भारी गाय भैंस बैल वगैरह मर जाता होगा तो सोचिए कितना कठिन होता होगा उनको उठाना। तो मरे हुए पशुओं को उठाने का काम जो है ना, ये चूहड़े जाति के लोग ही करते थे। मरे हुए पशुओं के खाल मुजफ्फरपुर के चमड़े बाजार में बीस से पच्चीस रुपये में बिक जाते थे। मरे हुए पशुओं के खाल मुजफ्फरपुर नगर के चमड़ा बाजार में कितने रुपए में बिकती थी? तो 20 से 25 रुपए में, याद रखना है। खाल को निकालते ही नमक लगाना पड़ता था, ये भी याद रखिएगा। खाल को निकालते ही क्या लगाना पड़ता था? नमक, ताकि खाल खराब ना हो, चमड़ा खराब ना हो। क्योंकि जो चमड़ा खरीदने वाला होता था ना, चमड़ा बाजार में जब ले जाकर बेचा जाता था तो चमड़ा खरीदने वाला भी खाल को देखता था, मीन मेक देखता था, कहीं छेद तो नहीं है, खराब तो नहीं हो गया है। और इसीलिए खराब होने से बचाने के लिए जब चमड़ा निकाला जाता था तो उसमें नमक लगा दिया जाता था, याद रखना है। अब देखिए आगे ओम प्रकाश बोल रहे हैं कि एक ब्रह्मादेव तगा का बैल खेत से लौटते समय गिर पड़ा।
मेरी माँ ब्रह्मा देव के घर जाती थी साफ सफाई का काम करने के लिए, तो उसी ब्रह्मा देव के तगा जो था उसका घर का बैल खेत से लौटते समय गिर पड़ा और मर गया। अब ब्रह्मा देव आए और मेरी माँ यानी कि मेरे घर आकर और सूचना देकर चले गए कि वहाँ पर मेरा बैल जो है ना वो गिर गया है और मर गया है, जाओ उसको उठवाओ और जल्दी हटाओ वहाँ से, ठीक है। अब जो जिसका बैल मर जाता था, जिसका मवेशी मर जाता था, वो अपना जो है ना जल्दी हटाने की कोशिश करता था कि जल्दी हटाओ जल्दी उठाओ, इस तरह चाहता था कि जल्दी हट जाए। तो उसी तरह ब्रह्मदेव आकर बोल कर चला गया कि जल्दी बैल मर गया उसको हटाओ जल्दी, ठीक है। अब भाई ब्रह्मादेव के घर उनकी माँ ओम प्रकाश की माँ जाती थी काम करने के लिए, तो ओम प्रकाश के घर के लोगों को ही उस बैल, बैल को उठाना पड़ेगा और हटाना पड़ेगा। तो घर पर तो ओम प्रकाश की माँ थी, उनकी बहन थी, उनकी बहन का नाम था माया, याद रखिएगा। ओम प्रकाश बता रहे हैं कि घर पर मेरी माँ, मेरी बहन माया और मेरी सबसे बड़ी भाभी देवी थी, ठीक है, और कोई नहीं था। पिताजी जनेस, पिताजी और जनेसर दोनों जन, दोनों जन जो है ना रिश्तेदारी में गए थे। जसवीर देहरादून में मामा के पास गया था, कोई घर पर नहीं था, एक मैं था और मेरी माँ, बहन माया और बड़ी भाभी देवी थी, ठीक है। अब ब्रह्मदेव तो आकर कहकर चले गए थे कि जल्दी से बैल उठवाओ, घर पर तो था नहीं, सभी लोग चले गए थे, सब लोग रहते तब ना उठाया जाता उन बैल को, अब कौन उठाए। मेरी माँ बहुत ज़्यादा चिंतित थी, उसने चाचा को बुलाया और चाचा को कहा कि मेरे बेटे ओम प्रकाश को आप लेते जाइए और जल्दी से उस बैल को हटाइए। अब कोई रास्ता दिखाई भी नहीं दे रहा था, मेरी माँ नहीं चाहती थी कि मेरे को वहाँ पर भेजे बैल को उठवाने के लिए। अब जो ओम प्रकाश के चाचा थे, ओम प्रकाश खुद बता रहे हैं कि उनके चाचा जो है ना सोलह महाकामचोर थे, मतलब महाकामचोर, काम चोरी में नंबर वन। अब दोनों जन साथ में गए थे, ठीक है, और जब साथ में गए तो बैल गिरा हुआ था, अब उसका खाल निकालना बाकी था, तो ओम प्रकाश के चाचा जी धीरे धीरे छुरी लेकर और खाल उतारना शुरू किए, धीरे धीरे उतार रहे थे, थोड़ा देर उतारे और उसके बाद से फिर वो छुरी रख दिए। अब बोले कि लो अब तुम उतारो, ओम प्रकाश को बोले कि अब तुम लो, अब तुम्हारा बारी है, अब तुम उतारो तो ज़रा। अब ओम प्रकाश पहली बार छुरी पकड़े थे और वो खाल को उनको उतारना था। अब वो देखकर चौंक उठे थे, अब मैं कैसे करूं, ठीक है, इतना बड़ा घिनौना काम उनसे देखा भी नहीं जा रहा था, तो वो उतारते कैसे खाल। पहली बार उनके साथ वो बोल रहे हैं ओम प्रकाश इस चैप्टर में कि मैं उस वक्त के, उस समय, उस वक्त, उस वक्त के मोमेंट को मैं कभी नहीं भुला सकता। चाचा मुझको सिखा रहे थे कि ऐसे खाल उतारा जाता है और मैं उन जिस तरह बता रहे थे उस तरह खाल उतारने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि मैं मजबूर था। अब मैं करता भी तो क्या करता, माँ के कहने पर तो मैं आ गया, अब खाल उतारना था, खाल उतारे, किसी भी तरह खाल उतार लिया गया। और उसके बाद से जो है ना ओम प्रकाश सारा खाल उतार दिए और उसके बाद से क्या हुआ, चाचा जी उन खाल को थोड़ा ज़मीन पर बिछा दिए ताकि जितना भी उसमें रक्त था, खून, वो सोख ले ज़मीन। और जब खाल मतलब सूख गया तो उसको क्या बोला जाता है, एक कपड़े में बांध लिए और उसके बाद से सर पर ऐसे रख लिए। चाचा जी, ओम प्रकाश के सर पर नहीं रखा गया था, चाचा जी अपने सर पर रख लिए थे और लेकर जा रहे थे। जैसे ही बस स्टॉप पर पहुँचे लोग, वैसे ही क्या किए ओम प्रकाश के चाचा जी अब सर पर जो रखे थे वो खाल, उसको उठा कर रख दिए और उसके बाद से बोले कि अब तुम यहाँ से लेकर चलो, मैं तो यहाँ तक ला दिया, अब तुम यहाँ से लेकर चलो। अब ओम प्रकाश बोले कि नहीं चाचा जी, यहाँ पर मेरे बहुत सारे मतलब क्लास साथी, क्लासमेट जो है ना, हम सहपाठी बोला जाता है उसको, क्लासमेट यहाँ पर आते हैं बस स्टॉप पर, वो मुझको खाल ले जाते हुए देखेंगे तो क्या कहेंगे, प्लीज़ आप थोड़ा और आगे तक मुझे अगले स्टॉप तक छोड़ दीजिए, मैं वहाँ से भले लेकर चला जाऊँगा। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किए ओम प्रकाश अपने चाचा जी को कि नहीं, यहाँ पर आप मुझको मत दीजिए, आगे चल कर दे दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बस आएगी और जितने भी मेरे सहपाठी होंगे क्लासमेट, वो मुझको देखेंगे कि मैं खाल ढो रहा हूँ तो वो मेरा मजाक उड़ाएंगे, क्या सोचेंगे, मैं उनको क्या जवाब दूंगा। लेकिन उनके चाचा नहीं माने। अब बेचारे किसी भी तरह ओम प्रकाश उस खाल को सर पर रखे थे और मुंह छुपाते हुए, छुपते छुपाते कि कोई देख ना ले, बहुत ज़्यादा शर्मसार महसूस किए थे उस वक्त ओम प्रकाश। वो बता रहे हैं इस चैप्टर में कि बहुत ज़्यादा मुझे शर्मिंदगी महसूस हुई थी, मैं ऐसे मुंह जो है ना छुपा कर जा रहा था ताकि मुझे मेरे सहपाठी ही ना देख ले, अगर देख लेंगे तो मैं उनको क्या बताऊँगा, ठीक है ना। और किसी तरह मैं घर पर पहुँचा, ठीक है। जब मैं घर पर पहुँचा, चाचा जी भी पहुँच गए। मेरे पूरे कपड़े पर खून के धब्बे साफ साफ दिखाई दे रहे थे, मेरी पूरी तरीके से हालत ख़राब थी। खाल को लेकर, खाल का गठरी सर पर लेकर पैदल चल के उतने दूर से आना बहुत बड़ी बात थी। ओम प्रकाश की पूरी तरीके से हालत ख़राब हो गई थी, पूरा खून उनके कपड़ों पर साफ साफ दिखाई दे रहा था। और ये हालत देखकर ओम प्रकाश की माँ की आंखों में आंसू आ गई, वो रो दी। और याद है ओम प्रकाश को, वो बता रहे हैं कि मुझे याद है उस वक्त का मोमेंट, उस वक्त मेरी भाभी जो है ना, बड़ी वाली भाभी, मेरी माँ से कही थी कि देखिए इनसे ये सब काम ना करवाइए, भले ही हम लोग भूखे रह जाएंगे लेकिन इनको इस गंदगी में मत ढकेलिए। वो शब्द, भाभी के वो शब्द मुझे आज भी याद है, भाभी के वो शब्द आज भी अंधेरे में रोशनी बरकर, रोशनी बनकर चमकती हैं। मैं तो उस गंदगी से अभी बाहर निकल कर आ गया हूँ, मुझे नौकरी मिल गई है, मैं उस जात पात के भेदभाव से निकल कर बाहर आ गया, उस गंदगी से निकल कर बाहर आ गया हूँ। लेकिन आज भी ऐसे हज़ारों लाखों लोग हैं जो कि इस तरह के जात पात के भेदभाव भेदभाव में जूझ रहे हैं, इस तरह की गंदगी में वो पड़े हुए हैं, ठीक है। मैं तो निकल कर आ गया, तो ये सारा बात जो है ना ओम प्रकाश वाल्मीकि बता रहे हैं और इस चैप्टर के माध्यम से यही बताने की कोशिश की है कि कैसे चूहड़े जाति के लोगों के साथ या फिर तुच्छ जाति के लोगों के साथ भेदभाव किया जाता था आज से 40-50 साल पहले। ठीक, तो ये हर एक चीज़ I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इस चैप्टर से हम लोगों को यही सीख मिलती है कि हमें कभी भी जाति धर्म को लेकर, जात पात को लेकर भेदभाव नहीं करना चाहिए। हम किसी जाति किसी धर्म के होने से पहले एक इंसान है, एक मानव है। तो मानव का सबसे बड़ा कर्म, मानव का सबसे बड़ा धर्म होता है मानवता। इंसान के अंदर मानवता होनी चाहिए। ठीक, इंसान का, इंसान जब दूसरे इंसान की मदद करता है तभी तो वो एक मानव कहलाता है ना। तो मानव के अंदर मानवता होनी चाहिए। तो यहाँ पर होता है आप लोग का चैप्टर नंबर 10 जूठन कंप्लीट। लेकिन अभी पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि अभी ओम प्रकाश वाल्मीकि के बारे में जानना बाकी है। इनके बारे में कुछ डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है जिसको जानना एकदम ज़रूरी है आप लोगों के लिए, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। तो चलिए जितना भी डिटेल्स इनके बारे में दिया गया है आप लोगों के बुक में वो हर एक चीज़ों को समझ लेते हैं। ठीक, तो चलिए। हाँ, तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का ओम प्रकाश वाल्मीकि यानी कि लेखक के बारे में सारा डिटेल्स। और जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये रहा ओम प्रकाश वाल्मीकि का इमेज और इनके बारे में इतना लंबा चौड़ा डिटेल्स। तो चलिए इनके बारे में हर एक चीज़ समझ लेते हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि जिनका जन्म हुआ था 30 जून 1950 ईस्वी को। याद रखना है ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म कब हुआ, तो 30 जून 1950 ईस्वी को। कहाँ पर, तो उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर के एक बर, बरला नाम का कोई जगह है, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी, इनका जन्म हुआ था। और इनके माता पिता का नाम था मकुंती देवी और छोटन, छोटन लाल। इनकी माँ का नाम क्या था, मकुंती देवी, मकुंदी देवी, अच्छा हाँ मकुंदी देवी। और इनके पिताजी का नाम छोटन लाल। अब बात कर लेते हैं इनकी शिक्षा की कि कहाँ कहाँ से ये पढ़ाई की और कहाँ तक पढ़ाई की है, ये हर एक चीज़। तो देखिए अक्षर ज्ञान का प्रारंभ लिखा गया है, अक्षर ज्ञान, अक्षर ज्ञान का प्रारंभ मास्टर सेवक राम मसीही के खुले बिना कमरे बिना टाट चटाई वाले स्कूल से हुआ था। अक्षर ज्ञान का प्रारंभ होता है ना, जैसे कि अक्षर ज्ञान सीखना शुरुआत का जो होता है प्रारंभिक शिक्षा कि ए बी सी डी क ख ग, ये सब अक्षर ज्ञान का। तो अक्षर ज्ञान का प्रारंभ हुआ था मास्टर सेवक राम मसीही के बिना खुले बिना कमरे बिना टाट चटाई वाले स्कूल से। ठीक है, वहीं पर जाकर ये अक्षर, अक्षर ज्ञान की शिक्षा लिए और उसके बाद से आगे की शिक्षा, आगे की पढ़ाई लिखाई जो है ना, ये बेसिक प्राइमरी स्कूल में हुआ था इनका। बेसिक प्राइमरी स्कूल में इनका दाखिला हो गया, एडमिशन हो गया और वहीं पर जाकर आगे की पढ़ाई करने लगे। और उसके बाद से आगे लिखा है कि ये ग्यारहवीं की परीक्षा बरला इंटर कॉलेज बरला से उत्तीर्ण किए। ग्यारहवीं की परीक्षा जो है ना, ये बरला इंटर कॉलेज बरला से उत्तीर्ण किए थे, पास किए थे, लेकिन बारहवीं परीक्षा में ये अनुत्तीर्ण हो गए, फेल हो गए। क्या बात है, ट्वेल्थ क्लास में ये फेल हो गए, लेकिन आप लोग फेल मत होइएगा क्योंकि आप लोग भी ट्वेल्थ क्लास में हैं, ठीक। और फलस्वरूप बल-, बरला कॉलेज छोड़कर ये डीएवी इंटर कॉलेज देहरादून में दाखिला ले लिए। जब ये ट्वेल्थ क्लास में फेल हो गए हैं तो उसके बाद से क्या किए, ये बरला कॉलेज छोड़ दिए और डीएवी इंटर कॉलेज में एडमिशन ले लिए, ठीक है। और कई वर्षों तक पढ़ाई इनकी बाधित रही, रुका हुआ रहा। और उन्नीस सौ बानवे में हेमवंती नंदन लिखा है, हेमवंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल श्री श्रीनगर विश्वविद्यालय से हिंदी में ये एमए किए, ठीक है। इतने दिनों तक इनका पढ़ाई जो है ना रुका रहा कई वर्षों तक, लेकिन उन्नीस सौ बानवे में जाकर ये हेमवंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल श्रीनगर विश्वविद्यालय से ये हिंदी में एमए किए, ठीक है। यानी कि फाइनली ये एमए तक पढ़ाई किए हैं। आगे बढ़ते हैं वृत्ति की कि ये कहाँ कहाँ काम किए, ये हर एक चीज़। तो देखिए बारहवीं कक्षा में ही ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ये काम कर रहे थे देहरादून में, अ-, अ-, अप्रेंटिस की नौकरी। क्या लिखा है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून में ये अप्रेंटिस की नौकरी कर रहे थे, बारहवीं कक्षा में थे तभी, इंटर में थे तब। और फिर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री चांदा में ड्राफ्टमैन की नौकरी करने लगे, ठीक है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून में ये अप्रेंटिस की नौकरी कर रहे थे जब ट्वेल्थ क्लास में थे तो। और फिर आगे चलकर ये उसी फैक्ट्री में, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ये चांदा, जो कि चांदा में था, वहाँ के ड्राफ्टमैन की नौकरी करने लगे। और संप्रति भारत सरकार की रक्षा मंत्रालय के उत्पादन विभाग के अधीन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के ये ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स फैक्ट्री देहरादून में अधिकारी के रूप में भी कार्यरत रहे। तो ये सारा काम किए थे। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कितने बड़े आदमी थे ये। अब बात कर लेते हैं कि सम्मान, इनको कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, और परिवेश सम्मान से इनको सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ, अ, पंचानवे में, और जय श्री सम्मान इनको मिला था उन्नीस सौ छियानवे में, कथाक्रम सम्मान ये पुरस्कार मिला था इनको दो हज़ार में। तो ये याद रखना है। और लास्ट में बात कर लेते हैं इनकी कृतियाँ की। तो Juthan इनका आत्मकथा है जो कि OmprakashWalmiki के द्वारा लिखा गया है। सलाम और घुसपैठिया ये दोनों जो है ना ये कहानी का संग्रह है, ठीक, कहानी का किताब। और उसके बाद से सदियों का संताप बस बहुत हो चुका और, अ, अब और नहीं, ये देखिए सदियों का संताप ये, और बस बहुत हो चुका ये, अब और नहीं ये, ये तीनों जो है ना कविता का संकलन है, यानी कि कविता का किताब है। उसके बाद से दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, ये एक आलोचना है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें लिखे थे। और उसके बाद से आगे यहाँ पर थोड़ा और कुछ दिया गया है इनके बारे में डिटेल्स कि महाराष्ट्र में मेघदूत नाम की नाट्य संस्था स्थापित किए थे ये ओम प्रकाश वाल्मीकि जो है ना, महाराष्ट्र में मेघदूत नाम की नाट्य संस्था ये स्थापित किए थे, जहाँ पर नाटक होता था और इस संस्था के माध्यम से अनेक नाटकों में अभिनय के साथ साथ मंचन निर्देशन भी किए थे ये। तो ये हो गया आप लोगों का ओम प्रकाश वाल्मीकि के बारे में सारा डिटेल्स। और फाइनली यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का जूठन नाम का चैप्टर पूरे तरीके से कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और अभी तक शेयर नहीं की है तो अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर मारिए फटाफट। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब तो बनता है, फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का और लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।